सबका हर सब्ज़ी बनाने का तरीका डिफरेंट डिफरेंट होता है, इसीलिए लोग अपना अलग अलग तरीके को शेयर करते हैं कि वो सब्ज़ी कौन सी सब्ज़ी किस तरीके से बनाते हैं। क्योंकि जो सब्ज़ी मैं इस तरीके से बनाती हूँ, आप किसी और तरीके से बनाते होंगे और आपका तरीका और मेरा तरीका बिल्कुल डिफरेंट होगा। तो वही इसीलिए शेयर करने के लिए और ये वाली सब्ज़ी मैं कैसे बनाती हूँ, चलिए देखते हैं। इसमें प्याज लहसुन नहीं पड़ा है। उसके लिए आपको तेल गरम करना है, उसमें थोड़ा डालना है अजवाइन। अजवाइन के बाद उसमें डाल दीजिए हल्दी और हल्दी के बाद उसमें डाल दीजिए धनिया पाउडर। धनिया पाउडर के बाद डालिए लाल मिर्ची पाउडर और उसे इस तरीके से पूरे में स्प्रेड कर दीजिए पैन में। अभी अरबी को बॉईल कर लीजिए पहले ही और उसे छील कर उसे आप हथेली की सहायता से इस तरीके से प्रेस कर दीजिए। बहुत ज़्यादा प्रेस मत करिए, नहीं तो वो भुनने लायक कंडीशन में नहीं रहेगी फिर। फिर उसे इस मिक्सचर में डाल के मसालों के साथ में और अच्छी तरीके से भून लीजिए और बीच में उसमें थोड़ा नमक भी डाल दीजिए। नमक बहुत ज़्यादा मत डालिए। और यहाँ पर इस तरीके से उन्हें थोड़ी थोड़ी देर में आपको पलटते रहना है। गैस की फ्लेम को धीमा ही रखना है, ज़्यादा तेज़ नहीं करना है। वो जब भुन जाएँगी तभी उसमें डाल दीजिए अमचूर पाउडर। जब आप देख लें कि वो भुन चुके हैं, ऑलमोस्ट उतारने वाली कंडीशन में हो, जब मतलब कुक हो चुके हो प्रॉपरली, तभी अमचूर पाउडर डालें, उसे स्प्रेड कर दें और उसे पलट दें। अभी दूसरी साइड में भी अमचूर पाउडर नहीं पड़ा है तो इसे थोड़ा सा और फ्लेवरिंग देने के लिए दूसरी साइड में भी अमचूर पाउडर डाल दीजिए और दूसरी साइड में भी इस तरीके से स्पैचुला से थोड़ा सा उसे स्प्रेड कर दीजिए पूरे में और उसके बाद उसे भी टर्न कर दीजिए। तो बस अभी ये सब्ज़ी नियरली बन के हो गई है रेडी। इसे आप कभी भी अगर कहीं जा रहे हैं तो ले जा सकते हैं, टिफ़िन में भी आप रख सकते हैं क्योंकि ऑयल स्प्रेड होने का कोई चक्कर नहीं है और बड़ी अच्छी लगती है। खाली खाने में मुझे तो बड़ी अच्छी लगती है, नहीं तो आप पराठे के या रोटी के साथ खाइए और इसे आराम से आप कभी भी बना सकते हैं, ज़्यादा इसमें कोई झंझट भी नहीं है। तो अभी ऑलमोस्ट बन के रेडी हुई, धनिया डाली, अभी ये रेडी है। अगर मेरे चैनल पे आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कर दीजिए।